जिस तरह मा बेटे का रिष्टा दुनिया में सबसे अलग होता है विसे ही बाप बेटे का रिष्टा भी सबसे खास होता है आपने कई पिता पुत्रों को देखा होगा जो किसी दोस्त की तरह होते हैं पिता ही है जो आपकी हर जरूरतों को समझते हैं और उन्हें पूरा करने की कोशिस में अपनी जी जान लगा देते हैं इस खास रिष्टे से जुड़ी पिता ने बेटे के लिए सिर्फ सहाट दिनों में स्पेशल रेस इलेक्ट्रिक कार बना डाली है जो इन दिनों बढ़वा के सडकों पर धूम मचा रही है कहते हैं कि जहां चाहत और ख्वाइश्ट के साथ ही होसले में दम होता है इस कहावत को बढवा के 31 वर्षिय विजय वर्मा ने हकीकत में बदल दिया है बढवा के विजय वर्मा जो पेशेवर से एक मेकेनिक भी है जिनने अपनी भतनी के साथ अपने बच्चों से भी बहुत प्यार है जिन्होंने अपने छोटे बच्चे वन्श वर्मा के लिए रेस वाली इलेक्ट्रिक कार बना डाली बता दे कि इस कार में दो लोग बैठ सकते हैं यह महज एक बेटरी चार्ज होने पर 20 किलोमेटर तक चल सकती है इसे बनाने में कुल 70,000 रुपए का कर्च आया है इसका छोटा साइज होने की वज़े से इसे कहीं भी ले जा सकते हैं बता दे कि इस इलेक्ट्रिक कार की मैक्सिमम स्पीड 20 किलोमेटर है और इसकी बेटरी को चार्ज करने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है मरदुभाशी प्रदेश के लिए बढवा से विपिन जेन की रिपोर्ट वीडियो को लाइक करें शेयर करें मरदुभाशी प्रदेश से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लेबल आइकें दबाना ना भूले